हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो हम class10 का मैथ्स का CASE STUDY का क्वेश्चन करेंगे और ये क्वेश्चन नंबर हमारे पास एटीन्थ एंड ये हमारा चैप्टर नंबर वन का क्वेश्चन है। इसमें लिखा हुआ है एक सेमिनार कंडक्ट किया जाता है एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा और उसमें डिफरेंट डिफरेंट एजुकेटर्स को बुलाया जाता है जो हमारे पास दे रखे हैं थ्री सब्जेक्ट से रिलेटेड। कौन कौन से? हिंदी, इंग्लिश एंड मैथमेटिक्स। और उनके आपको नंबर दे रखे हैं sixty, eighty four and one zero eight. Numbers important है आपके लिए, sixty, eighty four and one hundred eight, sixty, eighty four and one hundred eight. अब देखिए इसमें क्या पूछा हुआ है, in each room the same number of participants are to be seated. Different different rooms हैं और उसमें सेम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स को सीटेड बिठाया जाता है और आपको बताया जाता है all of them being in the same subject, और सभी एक ही सब्जेक्ट्स के होने चाहिए। मीन्स अगर आपके पास एक ये रूम है तो इसमें या तो हिंदी के ही होंगे या आपके पास इंग्लिश के होंगे एजुकेटर्स या फिर मैथमेटिक्स के ही होंगे, एंड इक्वल नंबर्स होंगे सभी रूम्स में। आपको पूछा है hence maximum number of participants that can accommodate in each room. हर एक रूम में कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स हो सकते हैं, एजुकेटर्स हो सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो आपको नंबर दे रखे थे सिक्सटी, एट्टी फोर एंड one hundred eight, इनका फाइंड आउट करना होगा आपको HCF। HCF के लिए फैक्टर्स बना लेते हैं। प्राइम फैक्टर्स, सिक्सटी के प्राइम फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, ट्वेल्व, फाइव ज़ा सिक्सटी। अदरवाइज आप ऐसे भी बना सकते हो ना, अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है डायरेक्ट तो आपके पास दूसरा मेथड है, आपको पता है कैसे फैक्टर्स बनाते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारे पास सिक्सटी के। नेक्स्ट किसके बनाने हैं आपको, सेम एट्टी फोर, एट्टी फोर के फैक्टर्स बना लेते हैं। एट्टी फोर के कितने हो जाएंगे, two, forty two, two, twenty one, three and seven. तो ये हो गए एट्टी फोर के फैक्टर्स, क्या हो गए, two into two into three into seven. Okay, next दे रखे आपको वन हंड्रेड एट। वन हंड्रेड एट के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे आपके पास, वन हंड्रेड एट। इसके फैक्टर्स कितने हो जाएंगे, टू से किया फिफ्टी फोर, टू से किया twenty seven, three, nine, three, three. तो अगर आप वन हंड्रेड एट के लिखोगे तो कितना हो जाएगा, two two times one hundred eight, two two times, उसके बाद थ्री थ्री टाइम्स। इसमें आपको क्या निकालना है, HCF। तो आपको क्या देखना होगा, कॉमन, कि कॉमन कितने हैं इसमें, एक टू कॉमन हो गया, अगेन एक टू कॉमन हो गया, एक थ्री कॉमन हो गया। HCF निकालने के लिए तीनों में कॉमन देखना होता है, या फिर लोएस्ट पावर। टू का कितना पावर है, अगर आपको पावर से लिखना है तो टू का power two into three into five, आप ऐसे भी कर सकते हो, बेस्ट ऑप्शन ये रहेगा टेंथ क्लास के लिए। इसको कितना लिखोगे, टू का two into three into seven. Next कितना हो जाएगा, टू का टू इंटू थ्री का पावर थ्री।
तो तीनों में कॉमन क्या है? लोएस्ट पावर देखना, टू का लोएस्ट पावर कितना है तीनों में? टू का टू ही है। थ्री का लोएस्ट पावर कितना है तीनों में? वन है। फाइव का लोएस्ट पावर कितना है? वन है, लेकिन कॉमन नहीं दे रखा तो आपको वो नहीं लेना है, तो ये हो जाएगा आपके पास। तो कितना हो गया ये? टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व। आपको ये अगर पूरा नहीं करना है, ऑफकोर्स आप खुद से भी इसका क्या निकाल सकते हो, HCF निकाल सकते हो, और उसका आंसर हो जाएगा आपके पास ट्वेल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में क्या लिखा हुआ है, what is the minimum number of rooms required. तो अभी आपने देखा ट्वेल्व HCF है, मींस एक रूम में ट्वेल्व एडुकेटर्स या पार्टिसिपेंट्स बैठ सकते हैं। उसके बाद पूछा है मिनिमम नंबर ऑफ, तो उसके लिए क्या निकालना होगा, पहले आपको पता होना चाहिए कि टोटल एडुकेटर्स कितने हैं। तो टोटल कितने थे, 60, 84 एंड 108। इनको ऐड कर लेते कितना हो जाएगा, eight and four twelve, fifteen, two fifty two है टोटल पार्टिसिपेंट्स, टोटल एडुकेटर्स। और उनको आपको सीट कितने बिठाना है, एक रूम में ट्वेल्व। तो कैसे निकालोगे, 252 को डिवाइड कर दीजिए ट्वेल्व से, कितना हो जाएगा, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर एंड ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, तो आंसर हो गया आपके पास ट्वेंटी वन। तो मिनिमम नंबर ऑफ रूम्स कैसे निकालेंगे, total participants divide by their HCF। क्यों HCF, क्योंकि एक रूम में उतने हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको LCM निकालना है। LCM के लिए अभी आपने इनके फैक्टर्स बनाए थे, सिक्सटी के फैक्टर्स क्या थे, टू का two into three into five, eighty four के फैक्टर्स क्या थे, टू का two into three into seven, ठीक है, आप चेक कर सकते हो खुद से बना के एक बार और। एंड वन हंड्रेड के एट के फैक्टर्स क्या थे आपके पास, टू का टू एंड थ्री का थ्री, ये आपके वन हंड्रेड एट के फैक्टर्स। ओके, तो इसमें आपको क्या निकालना है, LCM। तो इसको लिख लेते हैं हम, टू का two into three into five. Okay, ये तो लिखा हुआ है, हमने पहले लिख दिया तो दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। तो LCM कैसे निकालते हैं, अगर आप ऐसे लिख देते हो तो उसको एक बार, तो LCM निकालने के लिए होता है उनका हाईएस्ट पावर देखना है। टू का हाईएस्ट पावर कितना है, टू का हाईएस्ट पावर है आपके पास कितना, टू का टू। थ्री का हाईएस्ट पावर देखना है कितना है, थ्री। फाइव का हाईएस्ट पावर अब कॉमन नहीं है तो भी चलेगा, तो एक फाइव है एक सेवन है, आपके पास ये बचा। इनकी मल्टीप्लाई कीजिए, जो इनके मल्टीप्लाई करने पे आएगा वो इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कि कितना इसका आंसर आता है, ठीक है, इसका आंसर कितना आता है वो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके, नेक्स्ट फोर्थ पार्ट, अभी देखिए the product of HCF and LCM निकालना है। तो HCF आया था आपके पास ट्वेल्व, HCF कितना था ट्वेल्व, LCM आपने थर्ड में निकाला है, थर्ड पार्ट में इसके में है ना, LCM फाइंड आउट किया था हमने उसमें, जो आपको बोला था मैंने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो जितना भी इसका LCM आएगा उससे इसको प्रोडक्ट करना है, तो आपके पास क्या आ जाएगा, HCF एंड LCM का मल्टीप्लाई। ऑफकोर्स जब उसका आंसर आप बता रहे हो तो इसका आंसर भी आप बताओगे, ठीक है। तो इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि प्रोडक्ट करने पे दोनों का कितना आएगा, आपको कोई अलग से फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए, 108 can be expressed as a product of prime as, तो ये तो हमने अभी किया था, एक बार और कर लें, वैसे तो हमें याद है कितना आया था। तो 54, 2, 27, 3, 9, 3, ये कितना हो गया? तो 2 कितने टाइम्स आ रहा है, 2 टाइम्स, एंड 3 कितने टाइम्स आ रहा है, 3 टाइम्स। तो आंसर क्या हो गया, 2 का पावर 2 एंड 3 का पावर 3, 2 का पावर 2 एंड 3 का पावर 3। कितना आंसर हो गया इसका, लास्ट पार्ट, डी पार्ट। तो हमने सभी पार्ट्स कर लिए, 5 पार्ट्स थे इस क्वेश्चन में। Okay, thank you.